नमस्कार दोस्तों, 26 अगस्त 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। देखिए, मैं आज आपके साथ तीन आर्टिकल्स डिस्कस करने वाला हूं और वो तीनों आर्टिकल्स यूनिक हैं। वैसे तो और भी बहुत से आर्टिकल्स हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं कौन-कौन से आर्टिकल स्किप कर रहा हूं। अभी क्लाइमेट पॉलिसी को लेके एक आर्टिकल स्किप कर रहा हूं, इसके बारे में हमने काफी बात की है। तालिबान आउटरीच, अभी तालिबान ही तालिबान चल रहा है न्यूज पे, इतनी इनकम बना रखी। कल ही मैंने आपको एक न्यूज बनाई थी कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आप केवल इस आधार पे कि कोई एक पर्टिकुलर पर्सन रिच है, रिजर्वेशन को मना नहीं कर सकते, रिफ्यूज नहीं कर सकते, तो इसको कल करंट अफेयर्स में डिटेल में डिस्कस किया था। और कांग्रेस पार्टी के अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम्स चल रही है, उनके क्या इंटरनल इश्यूज चल रहे हैं ओवरऑल, इसके बारे में एक दो आर्टिकल बताए गए, मतलब ये वाला आर्टिकल है। तो कोई बहुत मेजर पॉइंट्स नहीं है इसमें। जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे तीन आर्टिकल्स लगे जो बिल्कुल यूनिक है, जो बहुत सारे पिछले कई दिनों में हम लोगों ने डिस्कस नहीं किए हैं और थोड़े ट्रिकी भी हैं समझने में, जिसमें सबसे ज्यादा ट्रिकी है पहला आर्टिकल है, a way of diluting credit discipline, RBI regulations on opening current accounts having operational and regulatory issues. आपको पता है कि भैया बैंक लोन देते हैं, अभी लोन एनपीए बन जाता है, तो एनपीए बनने की क्या वजह है और ये लोन एनपीए ना बन जाए इसके लिए रिसेंटली क्या हुआ, रिसेंटली तो नहीं मतलब 26 अगस्त 2000, 6 अगस्त 2020 को, सॉरी सिक्स्थ ऑफ अगस्त 2020 को आरबीआई ने एक सर्कुलर निकाला और उस सर्कुलर के चलते बोला कि कुछ borrowers जो अलग-अलग रेंज में पैसा बोरो कर रहे हैं, वो borrowers के ऊपर हम कुछ लिमिटेशंस लगा रहे हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं। वो रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं और उन रिस्ट्रिक्शंस को अभी के लिए अपोज क्यों किया जा रहा है। तो एनपीए को कम करने के लिए 6 अगस्त 2020 को आरबीआई का एक सर्कुलर आया था और उस सर्कुलर में आरबीआई ने जो रिस्ट्रिक्शन लगाए, उस रिस्ट्रिक्शन के अगेंस्ट अभी बहुत सारे borrowers एजिटेशन कर रहे हैं। जो borrowers के जेन्युइन पॉइंट है और जो आरबीआई के जेन्युइन पॉइंट है, दोनों को समझने की कोशिश करेंगे। थोड़ा ट्रिकी आर्टिकल है, शुरुआत में तो मुझे ही इस आर्टिकल को समझने में प्रॉब्लम हो गई। असल में क्या होता है ना, जो बुद्धिजीवी होते हैं जब वो आर्टिकल्स लिखते हैं ना, उनको लगता है कि सब लोग इकोनॉमिक्स के मास्टर बैठे हैं। इसको लिखा है जी श्री कुमार साहब ने, अभी फॉर्मर सेंट्रल बैंकर है। अब ये तो बैंकर है, इनको लगता है सभी बैंकर हैं, तो कुछ ऐसे ट्रिकी वर्ड्स हैं इसमें ओवरऑल जिनको समझना मुश्किल है। तो जितना हो सकेगा मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो ये आर्टिकल डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल डिस्कस करेंगे हेल्पिंग एंड हिंडरिंग जस्टिस। तो ये बी एन श्रीकृष्ण साहब ने लिखा है, रिटायर्ड जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के। इनका क्या व्यू पॉइंट है? इनका व्यू पॉइंट ये है कि भाई सुप्रीम कोर्ट ये पॉइंट आउट करता है कि जो कोविन पोर्टल है, कोविन पोर्टल पे आप रजिस्टर करो और फिर वैक्सीनेशन लो। लेकिन अगर आप कोविन पोर्टल पे रजिस्टर करना वैक्सीनेशन की एक प्री कंडीशन बना देते हो तो बहुत सारे लोग जिनके पास डिजिटल लिटरेसी नहीं है वो वैक्सीन ले ही नहीं पाएंगे। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई ये जो कोविन पे रजिस्ट्रेशन है ये मैंडेटरी नहीं होना चाहिए। ठीक है भाई, ओवरऑल इसी कंटेक्स्ट में श्री कृष्णा साहब यहाँ पे Judiciary को बोल रहे हैं कि भाई तुम्हारे यहाँ पे जो तुमने ऑनलाइन जस्टिस डिलीवरी वाला काम शुरू किया ना, उसके चलते पेंडेंसी और बढ़ रही है। ओपन कोर्ट से कंपैरिजन में जो वर्चुअल कोर्ट मोड में कोर्ट ऑपरेट कर रही है, जो डिजिटल मोड में कोर्ट ऑपरेट कर रही है, उसमें काम गड़बड़ है। काम गड़बड़ कैसे है, इसके लिए कुछ बहुत अच्छे स्टैटिस्टिक्स दिए गए हैं और एक बहुत यूनिक आर्टिकल है जो कि पहले मुझे नहीं दिखा, और एक Industry 4.0 का आर्टिकल है। Industry 4.0 भी हम लोगों ने काफी समय हो गया इसको डिस्कस नहीं किया है।
एक लाइन में समझा जाए तो Industry 4.0 क्या होता है कि भाई देखिए, इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी हमको पता है, अच्छा हार्डवेयर बनाना हमको पता है, पर डाटा को इस्तेमाल करना, जब आप कोई प्रोसेस करते हो उसमें डाटा होता है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो ओवरऑल मुझसे कौन सा तबका पढ़ रहा है, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट होते हैं बड़े बड़े, वो क्या करते हैं, वो देखते हैं कि भैया कौन सा तबका पढ़ रहा है, कौन सी जगह से पढ़ रहा है, उसकी परचेजिंग पावर कितनी है, क्या वो कोचिंग का कंटेंट खरीद पाएगा नहीं खरीद पाएगा। ये होता है डाटा एनालिसिस। तो जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं वो अपने प्रॉफिट के लिए डाटा एनालिसिस करती हैं, अपने कस्टमर बेस को एनालाइज करती हैं और देखती हैं कि कौन कौन से प्रोडक्ट निकाले जिनको बेच सके, जो कि लोग खरीद सके और उनका पैसा बन सके। तो हमारे देश में जो MSME sector है इसमें भी ये डाटा एनालिसिस जोड़ने की जरूरत है, डाटा ड्रिवन अप्रोच जोड़ने की जरूरत है, Industry 4.0 जोड़ने की जरूरत है। तो ये एक बहुत अच्छा व्यू पॉइंट है जिसको मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसलिए तीन आर्टिकल्स डिस्कस कर रहे हैं, तीनों आर्टिकल अच्छे से डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं वो किसने किसने ज्वाइन किया है। तो वासनिक गौतम ने हमको ज्वाइन किया है। वासनिक गौतम का ये थर्ड मंथ है as a member. Thank you so much for joining again Wasnik, welcome back. Lucky RT ने हमको ज्वाइन किया है, तो लकी आरटी। Then जूही सूर्यवंशी ने हमको ज्वाइन किया है। जूही सूर्यवंशी का ये थर्ड मंथ as a member, a very very warm welcome, welcome back Juhi Suryavanshi, thank you so much for joining. Shankar Bhattacharya ने हमको ज्वाइन किया है। प्रिंस चक्रवर्ती ने हमको ज्वाइन किया। प्रिंस चक्रवर्ती का सेकंड मंथ है as a member, welcome back Prince, thank you for joining. Varsha Rani Sasmal ने हमको ज्वाइन किया। द्वैपायन चटर्जी ने हमको ज्वाइन किया। द्वैपायन चटर्जी का second month as a member, welcome back Dwaipayan, thank you so much for joining again. Amit Tiwari ने हमको ज्वाइन किया है। पपन देवनाथ ने हमको ज्वाइन किया। पपन देवनाथ का third month as a member, a very very warm welcome back Papan. And Pankaj Kumar ने हमको ज्वाइन किया है। तो Pankaj Kumar, Papan Debnath third month as a member, Amit Tiwari, Dwaipayan Chatterjee second month as a member, Varsha Rani Sasmal, Prince Chakraborty second month as a member, then Shankar Bhattacharya, Juhi Suryavanshi, Juhi Suryavanshi का third month as a member, Lucky RT और Wasnik Gautam third month as a member. तो thank you so much guys and girls for joining, thank you so much for your constant support. देखिए ओवरऑल मेंबर्स का फैसिलिटेशन जरूरी है, उसका रीजन ये है कि it is specifically helpful to me. उसके बाद मैं आपको बता दूं कि video पे लाइक का बटन जरूर दबा दें। अगर अब तक आपने इस video को शेयर नहीं किया, शेयर कर दीजिए। देखिए शेयर करने में आपका कुछ नहीं जाएगा और किसी ना किसी का भला ही हो जाएगा जो पढ़ाई कर रहा है, और वैसे भी करंट अफेयर से रिलेटेड कंटेंट है तो ज्यादातर लोगों के काम ही आएगा। एनालिटिकल कंसेप्ट, अब ऑब्वियस सी बात है इस प्रकार का एनालिटिकल कंसेप्ट उसी को पसंद आएगा जो थोड़ी बहुत एनालिसिस और दिमाग लगाने में भरोसा रखता है। तो आप अपने तरफ से शेयर करिए, जिसको पसंद आएगा उसको पसंद आएगा। उसके साथ साथ आप चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेक्चर की पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगी, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। करना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे जाके आप करंट अफेयर्स भी पढ़ सकते हैं। तो पहला article, a way of diluting credit discipline. अब देखो उसको थोड़ा समझने की कोशिश करो, थोड़ा सा ट्रिकी है ये आर्टिकल।
देखिए यहाँ पे क्या बताया गया। अभी क्या हुआ है कि कुछ बैंक borrowers कोर्ट चले गए हैं और कोर्ट में जाके उन्होंने डिमांड की है कि जो आरबीआई ने 6 अगस्त 2020 को सर्कुलर निकाला था, सर्कुलर किस लिए निकाला था कि करंट अकाउंट्स किस हिसाब से खोले जा सकते हैं और किस हिसाब से नहीं खोले जा सकते हैं, इसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दी थी आरबीआई ने। ये रिस्ट्रिक्शंस बैंक borrowers को पसंद नहीं आ रही, मतलब वो borrowers जो कि जाके पैसा उठाते हैं बैंक से, बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं वो अपना धंधा चलाने के लिए बैंकों से पैसा उठाती हैं, तो ये जब borrowers बैंकों से जाके पैसा उठाते हैं तो ओवरऑल पैसा उठाने के बाद ये किसी ना किसी अकाउंट में डालेंगे, Current Account में। वो Current Account खोलने बंद करने में कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दी आरबीआई ने, ये लोग कोर्ट में चले गए। तो आरबीआई ने इन रिस्ट्रिक्शंस की जो कॉम्प्लियंस डेट है वो 31 अक्टूबर 2021 कर दी है। अब ये रिस्ट्रिक्शंस क्या है इनको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहली बात तो हम आरबीआई का लॉजिक समझते हैं कि आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शन लगाई क्यों है। आरबीआई बोल रहा है कि भाई फंड्स का डाइवर्जन हो रहा है। जब भी कोई एक पर्टिकुलर कंपनी लोन लेती है, बोरो करती है पैसे को, तो वो क्यों बोरो करती है? ताकि वो अपने ऑपरेशंस को फाइनेंस कर सके, अपने आप को ज्यादा क्रेडिबल बना सके, अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सके, ये कारण होता है। लेकिन यहां पे ऐसा बताया जा रहा है कि इंटरनल डाइवर्जन हो रहा है पैसे का, मतलब जो पैसा उधार लिया जाता है उस पर्टिकुलर पैसे को नॉन प्रायोरिटी पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो बड़े-बड़े डायरेक्टर्स हैं उससे लिमोजिन गाड़ियां खरीदते हैं, ऑफिस के लिए लिमोजिन गाड़ियां खरीदी जाती हैं, प्लस ऑफिसेज में इन्वेस्ट किया जाता है। Vanity acquisition of companies, vanity acquisition मतलब कि उन कंपनीज को एक्वायर किया जिनकी जरूरत नहीं है, या जिनकी जरूरत थी उनको एक्वायर किया तो बहुत महंगे दाम पे एक्वायर किया, ठीक है ना भाई। फिर तो ये तो कुछ वजह हो गई। तो कुल मिला के जो borrowers हैं वो जो पैसा उधार ले रहे हैं वो बहुत सारा पैसा एनपीए बन रहा है। एनपीए की वजह ढूंढी गई तो पता चला पैसे का इंटरनल डाइवर्जन हो रहा है। इस प्रकार की फालतू की चीजों पे जो पैसा उधार उठाया जा रहा है उस पर खत्म किया जा रहा है। फिर ओवरऑल इस पैसे को किसी दूसरे फर्म को भी डाइवर्ट किया जा सकता है। तो मान लो किसी एक कंपनी एबीसी लिमिटेड और उसकी एक सब्सिडरी है बीसीडी लिमिटेड। अब एबीसी लिमिटेड ने अपने ऑपरेशंस के लिए पैसा उधार उठाया, थोड़ा पैसा बीसीडी लिमिटेड के पास भेज दिया। अगर ये बीसीडी लिमिटेड खुद जाती बैंक से पैसा लेने तो उसको मिलता नहीं, तो ये भी गलत है। अरे भाई, अगर आपने जिस कंपनी के ऑपरेशन के लिए पैसा उधार लिया है उसी को उसी पे खर्च करो। फिर एक और प्रॉब्लम है यहाँ पे, the second is an intention. देखिए पहला जो था, पहला है भाई मिसगाइडेड स्ट्रेटजीज। भाई आप लिमोजीन खरीद रहे हो, प्लस ऑफिसेज बना रहे हो, तो ये मडल्ड प्रायोरिटीज है, मिसगाइडेड स्ट्रेटजीज है, इससे आपका बिजनेस एक्सपेंड नहीं होगा, प्रॉफिटेबल नहीं होगा। दूसरा क्या है, it is an intention to defraud lenders, other creditors and non controlling shareholders. तो भैया लोन आपने एक पर्टिकुलर कंपनी के लिए दिया, पैसा किसी दूसरी कंपनी को दे दिया अपनी सब्सिडरी को, तो ओवरऑल ये तो आप डिफ्रॉड करने वाली बात कर रहे हो ना, जिस चीज के लिए आपने पैसा लिया आप उसके लिए खत्म ही नहीं कर रहे हो। तो कुल मिला के इन सब चीजों के चलते आरबीआई ने यहाँ पे कुछ ओवरऑल रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे। अच्छा, रिस्ट्रिक्शन से पहले भी आरबीआई ने क्या बोल रखा है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के लिए।
तो क्या बोला कि जैसे मान लो कि आप एसबीआई बैंक के पास गए और एसबीआई बैंक से आपने पैसा उधार लिया 500 करोड़ रुपया और आपने केनरा बैंक में अपना एक Current Account खोल दिया, तो अब ये एसबीआई बैंक का पैसा 500 करोड़ रुपए केनरा बैंक में जाके पड़ा रहेगा, केनरा बैंक में Current Account खोलेगा। या फिर हो सकता है कि borrowers क्या करते हैं, borrowers के बहुत जगहों पे बिजनेसेस होते हैं, तो एसबीआई मुंबई ब्रांच से उन्होंने 500 करोड़ रुपया लोन उठाया, फिर केनरा बैंक की दिल्ली ब्रांच में 100 करोड़ डाला, फिर पंजाब नेशनल बैंक की आप कह लो आसाम ब्रांच में 100 करोड़ डाला। इस प्रकार से आप कह लो कि किसी और बैंक की एचएसबीसी बैंक की दिल्ली ब्रांच में 50 करोड़ डाला। तो पैसा एक जगह से उठाया 500 करोड़ रुपए, और फिर नॉन लेंडर बैंक यानी कि लेंडर कौन है यहाँ पे, एसबीआई। इसके अलावा जो दूसरी बैंक है उन दूसरी बैंकों में एक Current Account खोला और उसमें पैसा डिपॉजिट कर दिया। अब यहां एक प्रॉब्लम है, जब भी एसबीआई से आपने पैसा उठाया, जितना भी पैसा उठाया, किसी भी लेंडर से पैसा उठाया, जब आप जाके किसी दूसरे बैंक में Current Account खुलवाओगे उसके लिए, तो वहां पे आपको एक एनओसी सर्टिफिकेट चाहिए होगा लेंडिंग बैंक का। तो किसी दिल्ली की ब्रांच में, आसाम की ब्रांच में या किसी भी और ब्रांच में आप जाके पैसा डाल रहे हो, तो जो पैसा उधार दे रहा है यानी कि एसबीआई पैसा उधार दे रहा है, तो एसबीआई की एनओसी लगेगी। तो एसबीआई का 500 करोड़ रुपए निकाल के आप किसी और पीएनबी या केनरा की बैंक की ब्रांच में जाके डाल रहे हो पैसा, तो पीएनबी केनरा बैंक बोलेगा कि भाई पहले एसबीआई से तुम लेके आओ एनओसी, तब तुम्हारा हम Current Account खोलेंगे। ये पहले एक रिक्वायरमेंट थी, लेकिन ये रिक्वायरमेंट इनफ नहीं थी, इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो रही थी। तो इन प्रॉब्लम्स के चलते 6 अगस्त 2020 को एक सर्कुलर आया आरबीआई का, और आरबीआई ने यहां पे बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी Current Accounts को ओपन करने पे। क्या क्या रिस्ट्रिक्शन लगाई? पहला तो आरबीआई ने बोला कि अगर कैश क्रेडिट या ओवरड्राफ्ट अकाउंट के थ्रू बोरोइंग कर रहे हो तो Current Account नहीं खोल सकते। अभी ये कैश क्रेडिट और ओवरड्राफ्ट अकाउंट का क्या लॉजिक है, अगर आपको नहीं पता हो तो मैं आपको बता देता हूं। देखिए वैसे तो बहुत स्पेसिफिक्स हैं इन टॉपिक्स में, लेकिन मैं आपको बेसिक जानकारी दे रहा हूं। आप मान लीजिए कोई Current Account खोलो, अब आप बोलोगे सर ये Current Account होता क्या है? तो जैसे फॉर एग्जाम्पल कल की डेट में आप आईएएस बनते हो, आईएएस बनने के बाद आपकी तनख्वाह आएगी, तो आप किसी बैंक में जाके, पीएनबी में जाके, एसबीआई में जाके अपना एक सेविंग अकाउंट खोलोगे, और सेविंग अकाउंट का नंबर आप अपने सरकारी डिपार्टमेंट के ये पे एंड अकाउंट सेक्शन में जाके दे दोगे, वहां से आपकी जो सैलरी बनेगी वो आपके सैलरी अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। तो ये होता है एम्प्लॉयड पर्सन के लिए, जो सैलरी वाले पर्सन होते हैं। एक होता है Current Account, कोई धंधा ऑपरेट कर रहा है, बिजनेस ऑपरेट कर रहा है, तो मान लो कोई पेट्रोल पंप वाला है, अभी पेट्रोल पंप पे जा रहे हो आप और कार्ड से पेमेंट कर रहे हो, तो कार्ड से पेमेंट करोगे, पेट्रोल भरवाओगे दो हजार रुपए का, तो आपने तो दो हजार रुपए पेट्रोल पंप वाले को दे दिए, और कार्ड से दिए तो वो दो हजार रुपए उस पेट्रोल पंप वाले के अकाउंट में चले गए। अब वहां पे वो पेट्रोल पंप वाला सेविंग अकाउंट नहीं रख सकता, उसको Current Account रखना पड़ेगा। तो किसी बैंक में जाके Current Account खोला जाएगा, खोलेगा। तो बिजनेसेस को मेंटेन करने के लिए Current Account खोला जाता है, ठीक है भाई।
क्लियर हो गई? अब इन Current Account में कुछ सुविधाएं होती हैं। आपको पता है कि जो बिजनेसेस ऑपरेट करते हैं इनमें बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, बहुत सारे पैसों की डीलिंग होती है। तो हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर बिजनेस के Current Account में 50 लाख हो, अब बहुत सारे डेबिट हो गए हो, उसके अकाउंट में पैसे खत्म हो गए हो, लेकिन उसको इमरजेंसी बेसिस पे 50,000 की पेमेंट करनी है और उसके अकाउंट में पैसा नहीं है, तो कभी-कभी ओवरड्राफ्ट दे दिया जाता है या कैश क्रेडिट दे दिया जाता है। मतलब अगर आपके पास Current Account है किसी बैंक का और आपके Current Account में पैसा नहीं है, तो ओवरड्राफ्ट या कैश क्रेडिट के चलते पैसा नहीं है तो भी आप थोड़ा बहुत पैसा उसमें से विड्रॉ कर सकते हो। वो जो बैंक आपको Current Account की सुविधा दे रहा है वो आपको ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट की भी सुविधा देता है कि चलो ठीक है तुम्हारे बैंक अकाउंट में पैसा नहीं है तो कुछ हद तक तुम ओवरड्राफ्ट ले सकते हो, कुछ हद तक तुम एक्स्ट्रा पैसा निकाल सकते हो। इसी को ओवरड्राफ्ट बोला जाता है। अब एक चीज होती है लोन, एक चीज होती है ओवरड्राफ्ट। जो बड़े-बड़े borrowers होते हैं वो ऑलरेडी लोन लेके आए हुए होते हैं, उस लोन को किसी दूसरी ब्रांच की Current Account में जमा करते हैं। अब वो लोन तो खत्म हो जाता है, उसके बाद वो ओवरड्राफ्ट भी लेने लगते हैं। तो ऐसा यहां पे बोल रखा है आरबीआई ने कि अगर आप ओवरड्राफ्ट ले रहे हो तो आप अपना किसी भी बैंक में Current Account खोल नहीं सकते। लेकिन अब काम गड़बड़ है, Current Account तो पहले ही खुलवाए बैठे हैं ये borrowers और उसी Current Account में ये ओवरड्राफ्ट कर रहे हैं। अब आप बोल रहे हो कि ओवरड्राफ्ट जो कर रहा है वो नया Current Account नहीं खोल सकता, तो नया तो नहीं खोल सकता है, बट उसका एग्जिस्टेंट Current Account है तो उसको बंद तो कर नहीं दोगे। तो कुछ हद तक यहां पे आरबीआई ने जो नई पॉलिसीज अनाउंस की है वो उतनी सूटेबल नहीं है। आरबीआई बोल रहा है कि अच्छा ऐसा नहीं है कि ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट केवल Current Account में होता है। ओवरड्राफ्ट वैसे भी दिया जा सकता है कि मान लो किसी पर्टिकुलर बैंक से आपने 100 करोड़ रुपए उधार ले रखा है, लोन ले रखा है, उस 100 करोड़ रुपए के ऊपर आप 2 करोड़ एक्स्ट्रा ले लो ओवरड्राफ्ट। हालांकि ओवरड्राफ्ट पे आपको परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा देना पड़ेगा, अगर लोन पे आप 8% दे रहे हो तो ओवरड्राफ्ट पे हो सकता है 10-11% दो, ठीक है। तो ये ओवरड्राफ्ट मतलब कि जितना आपने लोन लिया था उससे थोड़ा और एक्स्ट्रा पैसा आपने ले लिया। किसी को आप ओवरड्राफ्ट भी बोलते हो, कैश क्रेडिट बोलते हो। कैश क्रेडिट और ओवरड्राफ्ट में कुछ स्पेसिफिक डिफरेंसेस हैं, बट उसमें मत जाइए, आप सार को समझिए। तो जिसने ओवरड्राफ्ट या कैश क्रेडिट पे पैसा उठाया है, लोन से उसने एक्स्ट्रा पैसा उठा रखा हायर इंटरेस्ट रेट पे, तो उसको Current Account नहीं खोलने दिया जाएगा, ये बोल दिया आरबीआई ने। तो पहले रिस्ट्रिक्शन तो ये लगी आरबीआई की। दूसरी रिस्ट्रिक्शंस कुछ और लगी है कि मान लो किसी पर्टिकुलर कंपनी ने बहुत सारी बोरोइंग्स ले रखी हैं, तो अलग-अलग बैंकों से 50 करोड़ एसबीआई से उठाया, 30 करोड़ केनरा बैंक से उठाया, 80 करोड़ इससे उठाया, उसकी टोटल बोरोइंग का अगर किसी बैंक में 10% से कम एक्सपोजर है, तो मान लो कोई बोरोवर है, ठीक है, उस बोरोवर ने टोटल 500 करोड़ उठा रखा है सारी बैंकों से और पीएनबी से उसने उठा रखा है 40 करोड़, तो ओवरऑल उस बोरोवर ने 500 करोड़ उठाया लेकिन पीएनबी से 40 करोड़ उठाया, मतलब अपनी ओवरऑल बोरोइंग का 10% से कम एक्सपोजर है यहाँ पे बैंक का, पीएनबी का 40 करोड़ है। तो ऐसे केसेस में पीएनबी में जो पैसा वो ले रहा है ना, वो जब पैसा निकालेगा ना पीएनबी से लोन वाला, तो किसी पर्टिकुलर बैंक के अकाउंट में ही डालेगा और किसी पर्टिकुलर बैंक के अकाउंट में डालेगा तो वो अकाउंट के बारे में पहले से आरबीआई को जानकारी होनी चाहिए। मतलब आरबीआई यहाँ पे एक ओवर साइट रख रहा है, देख रहा है कि भैया पैसे का फ्लो कैसे हो रहा है, कहां जा रहा है, कैसे जा रहा है।
फिर आरबीआई ने यहाँ पे तीन लेवल बना दिए, तीन लेवल्स ऑफ लोन बना दिए। एक तो वो borrower जो 50 करोड़ से ज्यादा बोरो कर रहे हैं, एक वो borrower जो 5 करोड़ से लेकर 50 करोड़ के बीच में बोरो कर रहे हैं, एक वो borrower जो 5 करोड़ से कम बोरो कर रहे हैं। तो जो 50 करोड़ से ज्यादा बोरो कर रहे हैं वहां पे एक एस्क्रो मैकेनिज्म बनाने की बात की गई। अब ये क्या नई बात है? देखिए, एस्क्रो होता है एक थर्ड पार्टी। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो एबीसी कंपनी ने एसबीआई से पैसा उधार लिया, तो एसबीआई पैसा दे रहा है, एबीसी पैसा ले रहा है, इसके बीच में आप एक एस्क्रो अकाउंट बना दो। तो एस्क्रो अकाउंट का मतलब है कि एसबीआई जो लोन देगा वो इस एस्क्रो अकाउंट में जाएगा और उस एस्क्रो अकाउंट से धीरे धीरे रिलीज होकर एबीसी लिमिटेड के पास जाएगा और बहुत सारी कंडीशंस के साथ जाएगा। अगर एक भी कंडीशन एबीसी लिमिटेड वॉयलेट कर देता है तो एस्क्रो अकाउंट से पैसा निकलना बंद हो जाएगा। तो इसको बोला था एस्क्रो अकाउंट। एक्चुअली में 50 करोड़ से ज्यादा जो लोग लोन उठा रहे हैं वहां पे एक बड़ा क्वांटम पैसे में उठाया जा रहा है उधार पे। तो जब बड़ा क्वांटम ऑफ मनी इन्वॉल्व है तो वहां पे रेगुलेशन ज्यादा है, तो एक एस्क्रो अकाउंट बनाने की बात कर दी आरबीआई ने। आरबीआई ने बोला कि भाई एस्क्रो अकाउंट के थ्रू पैसा जाएगा तो हमको ये पता रहेगा कि पैसे का फ्लो कैसे हो रहा है, कहां हो रहा है, उल्टी सीधी चीजों पे तो नहीं हो रहा है। फिर अगर बोरोइंग 5 से 50 करोड़ के बीच में, तो जो बैंक पैसा उधार दे रहा है, मान लो एसबीआई पैसा उधार दे रहा है, 10 करोड़ पैसा उधार दे रहा है एसबीआई, तो एसबीआई के अंदर आप अपना Current Account बनवा सकते हो और नॉन लेंडिंग बैंक में आप अपना कलेक्शन अकाउंट बनवा सकते हो। अभी ये क्या लॉजिक है? लॉजिक कुछ ऐसा है कि जैसे फॉर एग्जांपल होता यह है कि एसबीआई ने पैसा उधार दिया और तुमने Current Account पीएनबी में बनवा लिया, तो फिर तुम पीएनबी में उस पैसे को सही खत्म कर रहे हो, गलत खत्म कर रहे हो, वो लेंडर नहीं देख पाएगा, क्योंकि लेंडर तो यहाँ पे एसबीआई है और तुमने अपना Current Account बनाया है पीएनबी का। अब पीएनबी वाले Current Account से तुम पैसा निकाल के कैसे खत्म कर रहे हो एसबीआई को पता नहीं चलेगा। तो ऐसा बोला जा रहा है कि भैया अगर 5 करोड़ से लेकर 50 करोड़ के बीच का लोन अमाउंट है तो जिसने पैसा उधार दिया है तुम उसी के यहाँ पे Current Account खोलो। हाँ, तुम कलेक्शन अकाउंट खोल सकते हो दूसरे बैंक में। कलेक्शन अकाउंट क्यों? तो मान लो वो कंपनी का आसाम में बिजनेस चलता है और आसाम में बिजनेस चलाने के लिए उसको टेम्परेरी बेसिस पे कुछ पैसा चाहिए, तो किसी दूसरे बैंक की किसी पर्टिकुलर ब्रांच में आप कलेक्शन अकाउंट खोल सकते हो ताकि समय लगने पे आप वहां से पैसा निकाल के अपने काम में खर्च कर सको। तो फिर एक लॉजिक ये है कि वो लोग जिन्होंने 5 करोड़ से कम उधार लिया है, अभी अगर 5 करोड़ से कम उधार लिया है तो आप नॉन लेंडिंग बैंक्स पे Current Account खोल सकते हो। तो मान लो आपने 3 करोड़ रुपया एसबीआई से उधार लिया, तब आप पीएनबी में जाके Current Account खोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। एनओसी लगेगी जो शुरुआत में लगती थी, और साथ साथ आपके वर्किंग कैपिटल क्रेडिट को लोन और कैश क्रेडिट कंपोनेंट में तोड़ दिया जाएगा। मतलब ओवरऑल जितना भी पैसा आप उठा रहे हो एक पर्टिकुलर बैंक से, वहां पे प्रॉपर लिखा होगा कि इतना आपने लोन पे उठाया और लोन के बाद जो एक्स्ट्रा उठा रहे हो आप ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे, कैश क्रेडिट पे आपने कितना उठाया। तो ओवरऑल रेगुलरली आपकी क्रेडिबिलिटी और आपके खर्चों के ऊपर आरबीआई की नजर होगी, ये देखने के लिए कि आप पैसा कहां खत्म कर रहे हो, इफेक्टिवली खत्म कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, इन सब चीजों पर नजर डालने के लिए। अब ओवरऑल जो रेगुलेशन यहाँ पे हो गया है, इस रेगुलेशन में थोड़े से ऑपरेशनल इश्यूज हैं और जो borrowers हैं वो परेशान हैं। बोरोवर बोल रहे हैं कि भाई ये क्या लॉजिक है आप लोगों का, तो बहुत सारे बोरोवर बोल रहे हैं कि भाई अगर मेरे पास ओवरड्राफ्ट है तो मेरे पास Current Account होगा। मैंने आपको बताया Current Account और ओवरड्राफ्ट वाला लॉजिक। ज्यादातर लोग जो ओवरड्राफ्ट है वो अपने Current Account पे लेते हैं। अब आरबीआई क्या बोल रही है कि अगर तुम्हारे पास ओवरड्राफ्ट है तो तुम Current Account नहीं रख सकते। अब Current Account में ही आधे से ज्यादा लोग ओवरड्राफ्ट लेते हैं, तो मतलब हम जब Current Account में ही ओवरड्राफ्ट ले रहे हो, तुम बोल रहे हो ओवरड्राफ्ट है तो Current Account नहीं खुलवा सकते। तो मोस्ट प्रॉब्ली आरबीआई नए Current Account खुलाने से मना कर रहा है और पुराने Current Account बंद करने की बात कर रहा है। तो ये एक ऑपरेशनल इशू है। फिर प्रॉब्लम कुछ और भी है, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी लिमिट हो जाती है। पहले जो पैसा उठा रहा था बोरोवर, बोरोवर का ये लॉजिक है कि भाई हमसे तुम पूरा पैसा वापस ले रहे हो, हमसे तुम इंटरेस्ट वापस ले रहे हो, तो हमारे उस पर इतनी सेफगार्ड रखोगे तुम काम कैसे करेंगे, हमारी तो ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी वॉलेट हो जाएगी। हमें ये पैसा इस पर्टिकुलर सिटी की इस ब्रांच में डालना, उस पर्टिकुलर सिटी की उस ब्रांच में डालना, हमारा वहाँ ये ऑपरेशन है, यहाँ ये ऑपरेशन है, हर चीज के लिए हम आरबीआई से क्या परमिशन नहीं लेते फिरेंगे। तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे बताई जा रही है। वही बात है कि जहाँ पे बहुत ज्यादा बड़ा क्वांटम ऑफ लोन लिया गया है वहाँ पे नॉन लेंडर बैंक में आपको Current Account खुलवाना ही पड़ेगा। अब नॉन लेंडर बैंक में Current Account छोड़ो, आप एस्क्रो अकाउंट पे आ गए हो, तो पहले एस्क्रो अकाउंट खुलेगा, एस्क्रो अकाउंट से फिर आप वेरीफाई करवा करा के अपने अलग-अलग बैंक अकाउंटों में डालोगे, तो जो प्रोसेस है वो बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा। ये भी बात यहाँ पे बताई जा रही है। फिर हर जगह पे जो लोन कंपोनेंट है, जो भी पैसा उठा, उठा रहा है एक बोरोवर, उसको लोन एलिमेंट और कैश क्रेडिट कंपोनेंट में अलग-अलग करो। जहाँ पे आपको कैश क्रेडिट कंपोनेंट दिख गया या आपको ओवरड्राफ्ट दिख गया, वहाँ पे आप उसकी बोरोइंग के लिमिट को, उसकी Current Account की खोलने की फ्रीडम को वायलेट कर दो। Plus working capital term loan, इस पर्टिकुलर टर्म का जो मतलब होता है वो अलग-अलग बैंकों में अलग-अलग होता है। कुल मिला के देखिए आरबीआई यहाँ पे कॉम्प्लायंस करवाने की कोशिश कर रही है। आरबीआई का कॉम्प्लायंस करवाना लॉजिकल है भाई, हमारे देश में एनपीएस बढ़ रहे हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बढ़ रहे हैं, लोग पैसा उधार पे उठाते हैं वापस करते नहीं है। तो आरबीआई तो ये देखेगा ना कि जो पैसा उधार पे उठा रहा है वो कैसे पैसे को खत्म कर रहा है ताकि वो वापस कर दे। तो कॉम्प्लायंस करने की जरूरत है। At the same point of time ये भी देखने की जरूरत है कि जो borrowers हैं उनकी ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी इफेक्ट ना हो, वो सही तरीके से काम ना कर पाए, जो पैसा वो ले रहे हैं उधार पे सही समय पे सही टाइम पे वो पैसे को यूज कर पाए, ये ओवरऑल फाइनेंशियल टेंगल्स में ना फंसे रह जाएँ कि एस्क्रो अकाउंट से रिलीज करवाओ पैसा, उस पर्टिकुलर Current Account से रिलीज करवाओ पैसा, यहाँ से एनओसी लाओ वहाँ से एनओसी लाओ, तो पता चला पैसा खत्म करना और हम एनओसी लेने दौड़ रहे हैं। तो borrowers इस सब बातों को लेकर एजिटेशन कर रहे हैं। I hope कुछ हद तक जो कुछ भी मैंने आपको समझाया है वो यहाँ पे आप समझ पाए हो। अगर आप समझ पाए हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। नेक्स्ट बात करते हैं helping and hindering justice. Technology can be a game changer but it is not a panacea for all ills plaguing court.
तो भैया अर्ली जून में ओवरऑल आप देखोगे तो कोविन पोर्टल को लेके सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि भाई कोविन पोर्टल के थ्रू रजिस्टर करके ही अगर आप लोगों को वैक्सीन देते हो तो प्रॉब्लम है। क्यों प्रॉब्लम है? क्योंकि हमारे देश में इनएडिक्वेट डिजिटल लिटरेसी है, इनएडिक्वेट डिजिटल पेनिट्रेशन है। बहुत सारे ऐसे फार्मर्स हैं, बहुत सारे ऐसे गरीब लोग हैं जो कि वैक्सीन चाहते हैं बट उनको कोविन चलाना नहीं आता, ऐप चलानी नहीं आती, उनके पास इंटरनेट एक्सेस नहीं है, फोन नहीं है, वो किसी रिमोट और इनएक्सेसिबल रीजन में रहते हैं, तो क्या वो वैक्सीन नहीं लेंगे? तो भाई जो बेनिफिट्स ऑफ वैक्सीन है वो डिजिटल लिटरेसी पे डिपेंड नहीं करने चाहिए, जो कि हमारे देश में डिजिटल लिटरेसी में प्रॉब्लम है। इसलिए ओवरऑल सरकार को हिदायत दी सुप्रीम कोर्ट ने कि कोविन रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी नहीं होना चाहिए वैक्सीनेशन के लिए। तो ओवरऑल वैक्सीनेशन में तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया कि एक्सेसिव डिजिटलाइजेशन सही नहीं है, लेकिन इसी एनालॉजी को अगर आप ओवरऑल जोड़ दो किसके साथ, Judiciary के काम के साथ, तो क्या समझ में आएगा? तब यह समझ में आएगा कि ओवरऑल ये जो एक्सेसिव डिजिटलाइजेशन चल रहा है कोविड नाइनटीन के पेंडेमिक के बाद Judiciary के फंक्शनिंग में, ये भी कोई बहुत अच्छा नहीं है हमारे जस्टिस डिलीवरी के लिए। ओवरऑल कोविड नाइनटीन के पेंडेमिक के समय पे कोर्ट्स ने इस चैलेंज को टेकअप किया, उन्होंने वर्चुअल हियरिंग करनी शुरू की, वर्चुअल हियरिंग होने लगी, टेक्नोलॉजी की मदद से तेजी से कोर्ट्स वगैरह काम करने लगे, ई फाइलिंग होने लगी केसेस की। मई 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने एक नया इनोवेशन इंट्रोड्यूस किया, एक new system of e filing and artificial intelligence enabled referencing. तो इन सब चीजों के बेसिस पे जो कोर्ट्स हैं वो अपनी ट्रांसपेरेंसी को और काम करने के प्रोसेस को तेज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब प्रॉब्लम है यहाँ पे। फिर यहाँ पे एक और बात बताई जा रही कि जैसे वैक्सीन रोल आउट से पहले बहुत सारे वैक्सीन के ट्रायल्स कराए गए, उसी प्रकार से हमारी Judiciary में भी अगर ओवरऑल इस टेक्नोलॉजी को इनकॉर्पोरेट करना था तो पहले बहुत सारे परफॉर्मेंस एडिट्स कराने की जरूरत थी, सैंड बॉक्सिंग मेजर्स कराने की जरूरत थी, ताकि ओवरऑल Judiciary में इस डिजिटलाइजेशन के प्रोसेस के पोटेंशियल को और रिस्क को समझ सकें। अब हमको पता है पोटेंशियल बहुत है और रिस्क भी बहुत है, लेकिन उस हिसाब का परफॉर्मेंस ऑडिट का हमको समय नहीं मिल पाया। रीजन बीइंग कि एकदम से आपका डिजिटलाइजेशन हमको करना पड़ गया, हमारे पास कोई और चॉइस भी नहीं थी। थोड़े बहुत परफॉर्मेंस ऑडिट्स हुए और उनके ऊपर काम हो रहा है, लेकिन फिर भी कहीं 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 अगर आप देखोगे तो ओवरऑल प्रॉब्लम्स हैं। एविडेंस ये बताता है कि अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया गया है जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर को डिजिटलाइज करने के लिए। और अभी से नहीं, ये ई कोर्ट्स वाला कंसेप्ट 2007 से चल रहा है। फेज वन शुरू हुआ था आपका ई कोर्ट का 2007 में। ओके, जो भी Judiciary की परफॉर्मेंस रही है पैंडेमिक के समय पे, इसमें बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स की जरूरत है। अगर आप देखो तो डाटा ये बताता है एब्सोल्यूट टर्म्स में कि पैंडेमिक के दौरान जो वर्चुअल फंक्शनिंग है ना कोर्ट्स की, उसमें पेंडेंसी बढ़ी है। अगर आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की बात करो तो 31 दिसंबर 2019 से लेके 31 दिसंबर 2020, यानी थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2019 से लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020 के बीच में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में पेंडेंसी बढ़ी 18.2%। कौन बोलता है? नेशनल जुडिशियल डाटा ग्रिड बोलता है। फिर 25 हाई कोर्ट्स में जो पेंडेंसी है वो 2019-20 में 20.4% बढ़ी है।
तो ये तो पेंडेंसी बढ़ी है, इसमें एक फैक्टर अगर आप और मिला दो, चूंकि ये पेंडेमिक था तो पेंडेमिक के समय पे बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जो अपने केस फाइल करने ही नहीं आए होंगे, तो वो एक अपने आप में अलग इशू है। तो बहुत सारे तो ऐसे केसेस होंगे, मतलब बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो इस पेंडेमिक के चलते और ओवरऑल डिले के चलते केस फाइल ही नहीं करने आए होंगे। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? बताया जा रहा है कि अब हम पेंडेमिक के सेकेंड ईयर में पहुंच चुके हैं, तो हमको एक एविडेंस बेस्ड रैशनल अप्रोच लेने की जरूरत है। सबसे पहले हमको यह समझने की जरूरत है कि जो कुछ केसेस होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल क्रिमिनल केसेस होते हैं। अभी क्रिमिनल केसेस में आप जो हियरिंग है ना उसको छोटा नहीं कर सकते। ऐसा बोला जाता है कि वर्चुअल हियरिंग छोटी हो जाएगी, जल्दी चीजें निपट जाएंगी, नहीं। क्रिमिनल केसेस में बहुत वाद विवाद होता है। ओवरऑल एक जज अपनी दलील दे रहा है, दूसरा जज अपनी दलील दे रहा है। अब आप सोचिए ये दलील वर्चुअली चल रही है और India में इंटरनेट माशाअल्लाह है, अर्बन इलाकों में तो चलो फिर भी इंटरनेट अवेलेबल है। जो लॉयर सेमी अर्बन इलाके में, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में जब वो ऑनलाइन हियरिंग करते हैं, कभी इंटरनेट कर रहा है, कट रहा है, कभी कोई दूसरी प्रॉब्लम हो रही है, कनेक्टिविटी इश्यूज बहुत रहते हैं। वीडियो कॉल बीच में कट गई, अब पता चला जज साहब बैठे हैं, एक तरफ का लॉयर बैठा है, दूसरी तरफ की पार्टी आ ही नहीं रही है, तो पता चला कि हियरिंग को आपको डिले करना पड़ गया, आप कुछ कर ही नहीं सकते हो। दूसरी तरफ की पार्टी बोल रही साहब मेरा इंटरनेट ही नहीं चल रहा, मैं क्या करूं, फोन बंद है मेरा। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम बहुत है। हम लोग अभी एक डेवलप्ड कंट्री नहीं है जहां पे इंटरनेट बहुत तगड़ा हो हमारे यहाँ पे। ओवरऑल आप देखो तो India जो जस्टिस रिपोर्ट है ना 2020 की, वो ये बोलती है कि हमारी हाई कोर्ट में ऑलरेडी जजेस की वैकेंसी भी बहुत है, 38% है। लोअर कोर्ट में 22% की वैकेंसी है। हर 10 हाई कोर्ट जजेस की पोस्ट पे 4 पोस्टें यहाँ पे खाली हैं। तो ओवरऑल ये जो टेक्नोलॉजी है, definitely technology is useful, but एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशनरी गेम चेंजर नहीं है। पेंडेंसी अभी के लिए बढ़ रही है, अब हो सकता है शुरुआत में 1-2 साल प्रॉब्लम हो, बाद में चीजें तेज होने लगी, लेकिन जो बात ओपन कोर्ट की होती है वो नहीं आ पा रही है। ओपन कोर्ट की बात अलग होती थी। अब ओपन कोर्ट में बहुत सी प्रॉब्लम थी कि भाई अब किसी को सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ना है तो वो आपका दिल्ली जाए, अब कोई केरला के किसी गांव में रहता है, अब उसको केरला हाई कोर्ट में केस लड़ना है तो कोची आए। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स आपकी ओपन कोर्ट में भी थी, बट वर्चुअल कोर्ट में भी रूरल इलाकों में इंटरनेट ही नहीं आएगा, किसी के पास फोन ही नहीं है तो वो कैसे काम करेगा, ये बातें हैं। ठीक है भाई। तो ओवरऑल सबसे खास बात क्या है, फाइनल जो टारगेट होता है एक जस्टिस डिलीवरी सिस्टम में, वो होता है डिलीवरी ऑफ जस्टिस। और यहां पे delivery of justice technical infrastructure, digital infrastructure के ना होने वजह की वजह से यहाँ पे आ रहा है। तो इसको बहुत तेजी से बनाने की जरूरत है। अब ये तो हमको पता है कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की जरूरत है, स्मार्टफोन्स के पेनिट्रेशन को बढ़ाने की जरूरत है, इंटरनेट के इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करने की जरूरत है, बट अभी के लिए वो करने की जो स्पीड है वो बहुत कम है। ठीक है भाई।
प्लस यहाँ पे जजेस के, लिटिगेंट्स के, लॉयर्स के, इनके माइंडसेट को भी बदलने की जरूरत है। बहुत सारे जजेस, लिटिगेंट्स, लॉयर अभी भी इस बात के साथ वाक्य नहीं रख पा रहे हैं कि हाँ भाई चीज़ें डिजिटलाइज हो रही हैं। अगर ये लोग भी चीज़ों को अडॉप्ट करना शुरू कर दें तो बात हो जाए। और ओपन कोर्ट की तो खैर बात अलग ही होती है। मिलॉर्ड मिलॉर्ड, बहुत सारे लोग अदालत में बैठे हुए होते हैं, सबके सामने केस चल रहा होता है तो उसकी बात अलग होती है। बट फिर भी अब अगर वो नहीं चल पा रहा है पेंडेमिक में तो कम से कम वर्चुअली चीज़ों को चलाने की कोशिश तो की जाए। उसके लिए सबसे पहले आपको डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारने की जरूरत है। तो ये सब बातें कही गई हैं। फिर बात है it's time for industry 4.0। Adopting industry 4.0 technologies would make MSMEs more efficient and competitive. क्या बताया जा रहा है यहाँ पे? Industry 4.0 टर्म क्या है? ये एक टर्म है जिसको जर्मन गवर्नमेंट ने 2011 में बनाया था। इसमें आता है additive manufacturing, internet of things, cyber physical systems, augmented reality, virtual reality, data analytics. ये सब एसोसिएटेड आपका Industry 4.0 में। बेसिकली यहाँ पे इन सब चीजों की मदद से किया क्या जा रहा है, डाटा ड्रिवन डिसीजन लिए जा रहे हैं। डाटा ड्रिवन डिसीजन मतलब कि यूजर्स जो आपके सिस्टम्स का इस्तेमाल करते हैं या जो कहीं पे भी ओवरऑल एक यूजेज है सिस्टम का, वहां पे उन यूजर्स के बिहेवियर को एनालाइज किया जाता है और उसको एनालाइज किया जाता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स के थ्रू, ऑगमेंटेड रियलिटी के थ्रू, अलग-अलग डाटा एनालिटिक्स की टेक्नोलॉजी के थ्रू, और फिर एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लिया जाता है। ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। ठीक है, अब इसके चलते कुछ और चीजें भी हुई हैं। The reduced cost of electronics like sensors, transmitters and cloud have allowed us to capture the data produced during operational activities. पहले क्या था कि जो क्लाउड सर्वर्स होते थे, ट्रांसमीटर्स होते थे, कंप्यूटर्स होते थे, इन सब चीजों के दाम होते थे बहुत ज्यादा महंगे होते थे। अब क्या है कि इन सब चीजों के दाम सस्ते हो गए, ये चीजें ज्यादा एफिशिएंट हो गई है, तो हम एक बड़े डाटा को छोटे कम टाइम में ज्यादा कैप्चर कर पा रहे हैं, ज्यादा आप कह सकते हो एसेस कर पा रहे हैं। एडवांस एल्गोरिदम प्रेजेंट्स हैं जिसके चलते डिसीजन मेकिंग में डाटा को एनालाइज किया जा सकता है। आप वॉल स्ट्रीट पे चले जाओ, आप दलाल स्ट्रीट पे चले जाओ, वहां पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एल्गोरिदम इस बात को डिसाइड करती है कि कौन से शेयर में पैसा लगाना है, कौन से शेयर में पैसा नहीं लगाना है। तो कुल मिला के जो मैन्युफैक्चरिंग चल रही है हमारे देश में और इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी चल रही है, इसमें डाटा यूजेज जोड़ दो तो बन गया क्या आपका, बन गया Industry 4.0। यही है Industry 4.0। और दुनिया भर की कंट्रीज ने अलग-अलग नाम दिए इसको। यूएस ने इसको नाम दिया स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग, चाइना ने इसको नाम दिया मेड इन चाइना 2025, India ने इसको नाम दिया make in India digital India. यही है आपका इंडस्ट्री बेस्ड इनिशिएटिव जिसमें डाटा को आप IT technologies के साथ एम्बेड कर दो, बस यही है आपका Industry 4.0। ठीक है, अब बात यह है कि इस Industry 4.0 को MSME से जोड़ने की जरूरत है। जो हाई एंड की कंट्रीज हैं, टाटा, बिरला, आपकी अंबानी, एसबीआई, ये सब तो भाई देखो डाटा ड्रिवन टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट कर ही लेंगे, लेकिन जो हमारा MSME sector है वो इसको अडॉप्ट नहीं करेगा क्योंकि ये बहुत हद तक अनऑर्गेनाइज्ड है।
MSME sector हमारे देश की बैकबोन है। 95% of the industries in number MSME sector में, 45% से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट हमारे देश का MSME sector में और 40% से ज्यादा वर्कफोर्स को नौकरी देता है। तो ओवरऑल MSME sectors में डाटा ड्रिवन अप्रोच को अडॉप्ट करने की जरूरत है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 बोलता है कि 6 करोड़ MSMEs 11 करोड़ से ज्यादा लोगों को नौकरी देते हैं और 30 करोड़ 30% जीडीपी को कंट्रीब्यूट करते हैं। हमारे देश के 50% से ज्यादा एक्सपोर्ट्स कहां से बनते हैं? MSME से बनते हैं। फिर जो बड़े-बड़े एंटरप्राइजेस हैं उसकी बैक एंड की जो सप्लाई चेन है, जो उनकी एंसिलरी इंडस्ट्रीज हैं, वो कहां से आती हैं? MSME से आती हैं। तो ओवरऑल MSME अगर एफिशिएंट होंगे तो इकोनॉमी को फायदा मिलेगा, नौकरियां बढ़ेंगी। इसलिए MSMEs को अवेयर करना जरूरी है। किस बारे में अवेयर करना जरूरी है? Industry 4.0 की टेक्नोलॉजी के बारे में अवेयर करना जरूरी है। पहली बात तो MSMEs को अवेयरनेस नहीं है Industry 4.0 की। इनको लगता है कि टेक्नोलॉजी डिसरप्टिव है, वो उनके एग्जिस्टिंग सिस्टम को तोड़ देंगी। MSMEs को लगता है कि इस प्रकार की टेक्नोलॉजी जो बड़ी कंपनीज हैं उनको ज्यादा सपोर्ट देंगी और छोटी कंट्रीज के लिए, कंपनीज के लिए डिसएडवांटेजेस हो जाएंगी। जबकि इस Industry 4.0 को इन MSMEs के लिए भी एडवांटेजेस बनाया जा सकता है, बशर्ते यहां पे इन्वेस्टमेंट्स हो। हम यही सबसे सेकंड पॉइंट है। सेकंड पॉइंट ये बोलता है कि MSMEs को Industry 4.0 डाटा ड्रिवन एनालिटिक्स को अडॉप्ट करने के लिए पैसा खत्म करना पड़ेगा। प्रॉब्लम ये कि इनके पास पैसा नहीं है उतना। प्लस ओवरऑल जो एक्सपर्ट्स होते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, डाटा ड्रिवन इंटेलिजेंस में, ऐसे लोगों को हायर करना पड़ेगा। इनको हायर करने की भी काबिलियत नहीं है MSMEs के पास। मैंने आपको बताया ना, MSMEs बहुत अनऑर्गेनाइज तरीके से चलती हैं। किसी MSME का 2 करोड़ का टर्नओवर है, किसी का 1.5 करोड़ का, किसी का 85 लाख का है। अभी इतने रुपए में वो डाटा ड्रिवन टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं कर सकते, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग को अडॉप्ट नहीं कर सकते और ना ही उससे रिलेटेड ह्यूमन रिसोर्स को रिक्रूट कर सकते हैं, क्योंकि ये सब चीजें महंगी आती हैं। ओके, प्लस इस प्रकार की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने के लिए एक पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर चाहिए, ओवरऑल टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट चाहिए। बहुत सारे MSME सबर्बन इलाके में, रूरल इलाकों में, वहां पे ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर काफी एक्सप्लॉयटेटिव है, काफी इनफॉर्मल है और काफी आप कह सकते हो ना कि बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं इन्वॉल्व हैं MSMEs में, तो उसके चलते Industry 4.0 की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करवाना भी इनके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। कुल मिला के आपको ये समझना पड़ेगा, MSMEs need to understand the data they are producing from all their operational activities. अपनी जितनी भी ऑपरेशनल एक्टिविटीज हैं उससे क्या डाटा प्रोड्यूस कर हो रहा है, ये MSME को समझना पड़ेगा। क्योंकि MSME जिन कस्टमर्स को सर्व कर रहे हैं उन कस्टमर्स की चॉइसेस क्या हैं, ये MSMEs तब जान पाएंगे जब वो डाटा एनालाइज करेंगे। अब वो डाटा एनालाइज कर ही नहीं पाते, उतनी हाई लेवल की बात MSME तो पहुंचती नहीं है। एक बार MSMEs ओवरऑल कस्टमर चॉइस को ठीक तरीके से समझ पाएंगे, उसको ज्यादा एनालाइज कर पाएंगे, अच्छे से प्रोडक्ट्स बना पाएंगे और Industry 4.0 की टेक्नोलॉजीज को बहुत प्रोएक्टिवली अडेप्ट कर पाएंगे, इंप्लीमेंट कर पाएंगे। बट उसके लिए अब देखिए शुरुआत में सरकार के सपोर्ट की जरूरत लगेगी। MSMEs अपने आप से ये चीजें नहीं कर सकते। ओवरऑल अगर आप देखो India की बात की जाए तो India अब टॉप 50 कंट्रीज में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। पहली बार 2020 में India टॉप 50 कंट्रीज में आ गया ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। अगर हमको अपने इनोवेशन को बढ़ाना है तो ये जो state of the art technology है, ये जो आपकी Industry 4.0 की टेक्नोलॉजी है, इसको अडॉप्ट करना पड़ेगा। और जब तक हमारे MSMEs इनको अडॉप्ट नहीं करेंगे तब तक काम नहीं बन पाएगा। तो MSMEs की मदद यहाँ पे गवर्नमेंट India को तो करनी है, गवर्नमेंट ऑफ India को, हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को भी करनी है। जो आईआईटी मद्रास और जो हमारे प्रीमियम आईआईटीज और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, वो कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज इवॉल्व कर सकते हैं जो कि वो MSMEs को केस बाई केस बेसिस पे दे सकते हैं। ठीक है भाई, इंडस्ट्रियल एसोसिएशंस का यहाँ पे काम होता है, वेंचर कैपिटलिस्ट का यहाँ पे काम आता है, कंसल्टेंट और रिसर्च एजेंसीज का यहाँ पे काम आता है। इन सबको मिलकर हमारे MSME sector की मदद करनी चाहिए। बट सबके सामने पैसा आ जाता है। चूंकि कोई MSME अगर बड़ा है, मान लो अगर वो पैसा खर्च कर सकता है तो वो पैसा खर्च करेगा, बट छोटे MSMEs के लिए काम नहीं हो पाता। तो एक ग्रेजुअल अप्रोच की जरूरत है, पहले बड़े MSMEs फिर छोटे MSMEs। खासकर यहाँ पे जो यूनिवर्स यूनिवर्सिटीज का रिसर्च कल्चर होता है ना, वो खासा मदद कर सकता है ओवरऑल Industry 4.0 को MSMEs में एसिमुलेट करने के लिए। और इसी के दम पे हम लोग अपने इनोवेशन को बढ़ा पाएंगे और ग्लोबली साइंटिफिकली कॉम्पिटिटिव हो पाएंगे। Thank you for watching friends. I hope आपको इस video में कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इन वीडियोस को शेयर करें। अगर हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के जरूर मदद करें दोस्तों। ज्वाइन बटन से काफी मदद मिलती है। आप ज्वाइन बटन दबाओगे that will help me keep me keeping sustain in this you know business, चूंकि सारी की सारी वीडियोस फ्री हैं और आपको पता ही है कि हर कोई चैनल अपना कोर्स बेच ही रहा है। प्लस इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहिए तो फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Harshit Dwivedi dot com पे आपको इसका जो सार है हमारे करंट अफेयर्स का डेली वो भी मिल जाएगा। Good bye, take care, have a great day.